हेलो दोस्तों, welcome to our channel Learn For Job. दोस्तों, आपको पता होगा राष्ट्रपति को देश का प्रथम नागरिक कहा जाता है और यह देश का सर्वोच्च संवैधानिक पद है। फ्रेंड्स, राष्ट्रपति के सिग्नेचर के बिना भारत में कोई भी कानून लागू नहीं हो सकता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे वो कौन से ऐसे राष्ट्रपति थे जो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार होते हुए पहली बार असफल हुए थे और सेकेंड टाइम भारत के प्रेसिडेंट बने थे। इसके अलावा दोस्तों, हम जानेंगे कौन से राष्ट्रपति थे जो पद पर रहते हुए सुप्रीम कोर्ट गए थे और क्या सुप्रीम कोर्ट ने उनकी याचिकाएं खारिज की या नहीं। दोस्तों, हम ये भी देखेंगे कौन से राष्ट्रपति थे जिनके पास उनके बेटे की हत्यारों की मर्सी पिटीशन आई और कौन से ऐसे राष्ट्रपति थे जो किसी पॉलिटिकल बैकग्राउंड से नहीं थे। तो दोस्तों, इस वीडियो के एंड तक आपको ऐसी बहुत सी जानकारियां मिलेंगी, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम अब तक के सभी राष्ट्रपति के बारे में डिटेल जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरे वीडियो जुड़ी अपडेट्स के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। तो बिना किसी डिले के वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं राष्ट्रपति बनने के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए, उनके पास कौन-कौन से पावर होते हैं, तो आप इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर यहाँ आई बटन पर क्लिक करके दोस्तों देख सकते हैं। तो दोस्तों, भारत के पहले राष्ट्रपति थे, संविधान सभा के अध्यक्ष रह चुके और महान भारतीय स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर rajendra prasad. इनका जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को वर्तमान में बिहार के सीवान डिस्ट्रिक्ट के जीरादेई गांव में हुआ। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 26 जनवरी 1950 से 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक रहा। दोस्तों, प्रेसिडेंट बनने से पहले अगर हम इनके बारे में जाने तो आपको मैंने बिहार हिस्ट्री वाले वीडियो में बताया है, 1911 में बंगाल के पुनर्मूल्यांकन के बाद 12 दिसंबर 1911 को सरकार ने दिल्ली दरबार के दौरान घोषित किया कि बिहार, उड़ीसा और छोटा नागपुर को बंगाल से अलग किया जाए, जिसे 22 मार्च 1912 में नोटिफाइड किया गया था। तो दोस्तों, बिहार एक अलग ब्रिटिश भारतीय प्रांत बन गया और 1916 में दोस्तों पटना हाई कोर्ट की स्थापना हुई और rajendra prasad एक वकील के रूप में प्रैक्टिस करने के लिए वहां चले गए। दोस्तों, अगर हम बात करें इनकी राजनीति की तरफ पहले कदम की तो उस टाइम बिहार में अंग्रेज सरकार के नील के खेत थे और सरकार अपने मजदूरों को उचित वेतन नहीं देती थी। दिसंबर 1916 में दोस्तों लखनऊ में आयोजित कांग्रेस सेशन में गांधी जी से डॉक्टर rajendra prasad मिले। दोस्तों, इस सेशन में बिहार के कांग्रेसी नेता ब्रज किशोर प्रसाद ने चंपारण किसान के शोषण की निंदा करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया, जिसमें अनुरोध किया गया था कि गांधी जी चंपारण जाएं। तो दोस्तों, गांधी जी पहले rajendra prasad जी से मिलने पटना गए और इसके बाद इस समस्या को दूर करने की पहल की। 1917 में दोस्तों चंपारण आंदोलन के दौरान rajendra prasad गांधी जी के ट्रस्टवर्दी बन गए थे और उनकी विचारधारा से वे बहुत प्रभावित हुए। इसके बाद दोस्तों जब 1920 में असहयोग आंदोलन स्टार्ट हुआ था, जिसमें गांधी जी ने अंग्रेजी सभी स्कूल और सरकारी कार्यालयों का बहिष्कार करने की अपील की, तो उस टाइम rajendra prasad जी ने अपनी वकील की नौकरी छोड़ दी और अपने पुत्रों को ब्रिटिश शिक्षण संस्थानों से निकालकर बिहार विद्यापीठ में नामांकित किया। दोस्तों, गांधी जी के प्रभाव में आने के बाद इन्होंने अपने पुराने और रूढ़िवादी विचारधारा का त्याग कर एक नई ऊर्जा के साथ स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। इन्होंने कई जगहों पर जाकर भीड़ इकट्ठा करके लोगों को स्वतंत्रता आंदोलन से जुड़ने के लिए प्रेरित किया। इस दौरान इन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा। इसके बाद दोस्तों 15 जनवरी 1934 को बिहार में आए भूकंप के समय rajendra prasad सत्याग्रह में शामिल होने की वजह से जेल में गए थे। भूकंप के दो दिन बाद जेल से छूटते ही ये भूकंप पीड़ितों की मदद के लिए बिहार सेंट्रल रिलीफ कमेटी बनाने में जुट गए थे। 1934 में ये बॉम्बे और 1935 में ये लखनऊ सेशन के कांग्रेस प्रेसिडेंट बनाए गए और एक बार फिर 1939 में ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस के अध्यक्ष पत्र से त्याग पत्र देने पर कांग्रेस प्रेसिडेंट का पदभार संभाले थे। दोस्तों, अगर आप इंडियन नेशनल कांग्रेस प्रेसिडेंट के बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप इस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में इन्होंने भाग लिया, जिस दौरान ये गिरफ्तार हुए और नजरबंद रखा गया। जेल से छूटने के बाद दोस्तों ये नेहरू जी के अंतरिम कैबिनेट में शामिल हो गए, जहां उन्हें खाद्य एवं कृषि मंत्रालय सौंपा गया था और 1946 में इन्हें संविधान सभा का प्रेसिडेंट चुना गया था और इन्होंने हमारे संविधान पर साइन करके इसे मान्यता दी थी। दोस्तों 26 जनवरी 1950 को जब देश का संविधान लागू हुआ तब डॉक्टर rajendra prasad ने पहले राष्ट्रपति का कार्यभार संभाला और ये अब तक के पहले प्रेसिडेंट थे जिन्होंने दो कार्यकालों तक राष्ट्रपति पद पर कार्य किया। हालांकि दोस्तों नेहरू जी के समर्थकों ने इसका विरोध भी किया, पर हर चुनाव में ये भारी बहुमत से विजयी हुए। दोस्तों राष्ट्रपति के तौर पर इन्होंने कभी भी अपने संवैधानिक अधिकारों में प्रधानमंत्री या कांग्रेस को दखल अंदाजी का मौका नहीं दिया और हमेशा स्वतंत्र रूप से कार्य करते रहे। इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान शिक्षा का प्रचार प्रसार और गुणवत्ता के स्तर में सुधार किया। इसके अलावा इन्होंने कई गवर्नमेंट ऑफिस की स्थापना भी की। दोस्तों नेहरू जी के साथ इनके मतभेद बने रहे, खास करके हिंदू कोड बिल के समय, जब डॉक्टर rajendra prasad का मानना था कि ये हिंदू कोड बिल देश की संस्कृति और धरोहरों की रक्षा करेगा। दोस्तों 12 वर्षों तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने के पश्चात इन्होंने 1962 में अपने सेवानिवृत्त होने की घोषणा की और यह 1962 में ही अपने राजनीतिक और सामाजिक योगदान के लिए इन्हें भारत के सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया था। इसके बाद दोस्तों ये पटना चले गए और बिहार विद्यापीठ में रहकर जन सेवा कर जीवन व्यतीत करने लगे और फिर दोस्तों 28 फरवरी उन्नीस को इनका निधन हो गया। पटना में दोस्तों इनकी याद में राजेंद्र स्मृति संग्रहालय का निर्माण कराया गया। दोस्तों हम डॉक्टर rajendra prasad को देश के राष्ट्रपति के रूप में जानते हैं, पर राष्ट्रपति कार्यालय संभालने से पहले उनके संघर्ष और आजाद भारत के सपने की यात्रा भी अविस्मरणीय रही, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, Rashtrapati Bhavan में मुगल गार्डन इनके कार्यकाल के दौरान पहली बार लगभग एक महीने के लिए पब्लिक के लिए ओपन किया गया था और तब से यह दिल्ली और देश के अन्य हिस्सों के लिए ये बहुत ही आकर्षण का केंद्र रहा है। इनके बाद दोस्तों भारत के पहले उपराष्ट्रपति और सेकंड प्रेसिडेंट रहे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। इनका जन्म 5 सितंबर 1888 को मद्रास प्रेसिडेंसी के तिरुतनी ग्राम में हुआ था, जो अब तमिलनाडु में है। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 13 मई 1962 से 13 मई 1967 तक रहा। दोस्तों डॉक्टर rajendra prasad की तुलना में इनका कार्यकाल काफी चुनौतियों भरा था, क्योंकि जहां एक ओर भारत के चीन और पाकिस्तान के साथ युद्ध हुए, जिसमें चीन के साथ भारत को हार का सामना करना पड़ा था, वहीं दूसरी ओर दोस्तों दो प्रधानमंत्रियों का निधन भी इन्हीं के कार्यकाल के दौरान हुआ था। दोस्तों शिक्षा और राजनीति में उत्कृष्ट योगदान के लिए भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर rajendra prasad जी ने महान दार्शनिक, शिक्षाविद और लेखक डॉक्टर राधाकृष्णन को देश का सर्वोच्च पुरस्कार भारत रत्न से उन्नीस सौ चौवन में सम्मानित किया। दोस्तों आपको मैं बता दूं, जब ये भारत के राष्ट्रपति बने थे तो कुछ स्टूडेंट्स और इनके फ्रेंड्स इनसे मिलने पहुंचे और इनका जन्मदिन मनाने की अनुमति मांगी। इस पर राधाकृष्णन ने कहा था कि मेरे जन्मदिन को अलग से ना मनाकर बल्कि मेरे जन्म दिवस यानी कि 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाए। अगर ऐसा आप लोग करते हैं तो ये मेरे लिए सौभाग्य की बात होगी। इसके बाद से ही दोस्तों यानी ईयर 1962 से भारत में 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। दोस्तों 1967 के गणतंत्र दिवस पर इन्होंने देश को संबोधित करते हुए स्पष्ट किया था कि ये अब किसी भी सत्र के लिए राष्ट्रपति बनना नहीं चाहेंगे। दोस्तों इनका निधन 17 अप्रैल 1975 को तमिलनाडु में हुआ और इन्हें वर्ष 1975 में मरणोपरांत अमेरिकी सरकार द्वारा टेम्पलटन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जो कि धर्म क्षेत्र में प्रदान किया जाता है। और दोस्तों इस पुरस्कार को प्राप्त करने वाले ये पहले गैर ईसाई संप्रदाय के व्यक्ति थे। इनके बाद दोस्तों भारत के तीसरे और पहले मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन खान थे। इनका जन्म 8 फरवरी अठारह सौ सतानवे को हैदराबाद में हुआ था। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल रहा 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ से 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक। दोस्तों इन्होंने देश में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए उल्लेखनीय काम किए। इनका सपना भारत को पूर्ण रूप से शिक्षित राष्ट्र बनाना था और एक राष्ट्रपति होने के साथ साथ एक महान शिक्षाविद भी थे, जो कि जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के संस्थापक और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी रह चुके थे। दोस्तों शिक्षा और राजनीति के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए इन्हें वर्ष उन्नीस में भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। दोस्तों डॉक्टर जाकिर हुसैन देश के ऐसे पहले राष्ट्रपति थे जिनकी राष्ट्रपति पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई। आपको बता दें कि इनका निधन 3 मई उन्नीस को नई दिल्ली में हुआ था। इनके आकस्मिक निधन के बाद तात्कालिक उपराष्ट्रपति वीवी गिरी को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया। इनका पूरा नाम था दोस्तों वराहगिरी वेंकट गिरी। इनका जन्म 10 अगस्त अठारह सौ चौरानवे को मद्रास प्रेसिडेंसी के बेरहमपुर में हुआ था, जो कि वर्तमान में उड़ीसा में है। इनका कार्यवाहक राष्ट्रपति का कार्यकाल 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर से 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहा, क्योंकि दोस्तों राष्ट्रपति चुनाव में भाग लेने के लिए कुछ महीनों के बाद इस्तीफा दे दिए। तो राष्ट्रपति के चुनाव और चुनाव परिणाम के मध्य कुछ दिनों के लिए मोहम्मद हिदायतुल्लाह दूसरे कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे। इनका जन्म 17 दिसंबर 1905 को लखनऊ में हुआ। दोस्तों ये दो बार एक्टिंग प्रेसिडेंट थे। फर्स्ट टाइम इनका कार्यकाल 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहा और सेकेंड टाइम दोस्तों जब ये वाइस प्रेसिडेंट थे तो उस टाइम ये दूसरी बार एक्टिंग प्रेसिडेंट 6 अक्टूबर उन्नीस सौ बयासी से 31 अक्टूबर उन्नीस सौ बयासी तक रहे थे। दोस्तों मोहम्मद हिदायतुल्लाह भारत के ग्यारहवें और पहले मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश भी थे। दोस्तों इनके सम्मान में वर्ष 2003 में इनके होम टाउन नया रायपुर में हिदायतुल्लाह नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई थी। प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के बाद वीवी गिरी दोस्तों 24 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से 24 अगस्त 1974 तक भारत के प्रेसिडेंट रहे। लेकिन दोस्तों 1969 का राष्ट्रपति चुनाव बहुत ही विवादित रहा था। आपको मैं बता दूं, तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के आकस्मिक निधन के बाद इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री बनी और उसके कुछ दिन बाद राष्ट्रपति के चुनाव आ गए। दोस्तों इंदिरा गांधी ने इस पद के लिए पहले नीलम संजीव रेड्डी का नाम सुझाया, पर बाद में उन्हें लगा कि नीलम संजीव रेड्डी स्वतंत्र विचार के व्यक्ति हैं और उनकी हर बात नहीं मानेंगे, इसलिए इंडिपेंडेंट कैंडिडेट वीवी गिरी का समर्थन कर दिया। दोस्तों इंदिरा गांधी ने अपने दल के सांसदों और विधायकों यानी मतदाताओं से अपील कर दी कि वे अपनी अंतरात्मा की आवाज पर वोट दें। ऐसे में दोस्तों कांग्रेस में फूट पड़ गई और कुछ अन्य दलों की मदद से इंदिरा गांधी ने वीवी गिरी को जीत दिला दी और दोस्तों वीवी गिरी ने नैरो मार्जिन से चुनाव जीता था। दोस्तों मामला इतना बढ़ गया कि वीवी गिरी के चुनाव को चुनौती देते हुए याचिका दायर कर दी गई और इस मामले की सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट के न्यायमूर्ति एस एम सिकरी की अध्यक्षता में पांच सदस्यीय पीठ का गठन किया गया और ये केस दोस्तों लगभग 16 सप्ताह तक चला। पहले सुप्रीम कोर्ट राष्ट्रपति का बयान दर्ज करने के लिए कमिश्नर बहाल कर दिया था, लेकिन दोस्तों राष्ट्रपति वीवी गिरी सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष स्वयं उपस्थित होने के लिए सहमत हुए। हालांकि वह चाहते तो एग्जम्पशन ले सकते थे। इसके बाद दोस्तों जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया उस समय वीवी गिरी दक्षिण भारत के दौरे पर थे और फैसले के वक्त सुप्रीम कोर्ट में भारी भीड़ थी। लोगों में निर्णय सुनने की बहुत ही उत्सुकता थी क्योंकि ये अपने ढंग का ये पहला चुनाव मुकदमा था। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने वीवी गिरी के खिलाफ सभी पेश की गई याचिकाएं खारिज कर दी और वीवी गिरी 1974 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। दोस्तों, इनका निधन 24 जून 1980 को चेन्नई में हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये श्रम एवं उद्योग मंत्रालय में मंत्री रह चुके हैं। और आपको मैं बता दूं, भारतीय उद्योगों और अन्य क्षेत्रों में आज श्रमिकों या मजदूरों के अधिकारों की जो बढ़ी हुई ताकत दिखाई देती है, उसका श्रेय इन्हीं को जाता है। दोस्तों, इन्होंने श्रमिकों के उत्थान और उनके अधिकारों के संरक्षण की दिशा में बहुत से महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। वर्ष 1974 में दोस्तों भारत सरकार के श्रम मंत्रालय ने श्रम से संबंधित मुद्दों जैसे कि शोध, प्रशिक्षण, शिक्षा, प्रकाशन और परामर्श के लिए एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन यानी कि स्वायत्त संस्था की स्थापना की, जिसे 1995 तक राष्ट्रीय श्रम संस्थान यानी नेशनल लेबर इंस्टीट्यूट कहा जाता था। 1995 में दोस्तों इस संस्था का नाम बदलकर इन्हीं के सम्मान में वीवी गिरी नेशनल लेबर इंस्टीट्यूट रखा गया। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर भारत रत्न अवार्ड विनर की लिस्ट देखें हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इन्हें किस ईयर में भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इनके बाद दोस्तों भारत के दूसरे मुस्लिम राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद थे। इनका जन्म 13 मई 1905 को दिल्ली में हुआ था। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 24 अगस्त 1974 से 11 फरवरी 1977 तक रहा। दोस्तों, ये राष्ट्रपति पद के लिए नामित होने से पहले प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कैबिनेट में खाद्य एवं कृषि मंत्री के रूप में कार्यरत थे। और आपको मैं बता दूं, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के साथ मीटिंग करने के बाद 1975 में इन्होंने अपने संवैधानिक अधिकार का इस्तेमाल किया और इमरजेंसी यानी आपातकाल से संबंधित दस्तावेज पर हस्ताक्षर किया था। दोस्तों, राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन के ये बहुत ही अच्छे फ्रेंड थे और कोइंसिडेंस देखिए, दोनों राष्ट्रपति का निधन राष्ट्रपति पद पर रहते हुए हुआ था। तो दोस्तों, फखरुद्दीन अली अहमद दूसरे राष्ट्रपति थे जिनकी राष्ट्रपति पद पर रहते हुए मृत्यु हुई थी। इनके निधन के बाद तीसरे कार्यवाहक Presidents रहे बी डी जत्ती। इनका पूरा नाम बासप्पा दानप्पा जत्ती था। इनका जन्म 10 सितंबर 1912 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी के सावलगी विलेज में हुआ। वर्तमान में दोस्तों ये विलेज कर्नाटक में है। इनका कार्यवाहक राष्ट्रपति का कार्यकाल 11 फरवरी 1977 से 24 जुलाई 1977 तक रहा। दोस्तों, नीलम संजीव रेड्डी भारत के नौवें राष्ट्रपति थे और अगर कार्यवाहक राष्ट्रपति की काउंटिंग नहीं की जाए तो दोस्तों ये सिक्स्थ Presidents थे। इनका जन्म 19 मई 1913 को मद्रास प्रेसिडेंसी के इलूर में हुआ था, जो आंध्र प्रदेश में है। दोस्तों, नीलम संजीव रेड्डी भारत के ऐसे राष्ट्रपति थे जो राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार होते हुए पहली बार असफल हुए थे और क्यों हुए थे इसके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ। और दूसरी बार राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बनाए जाने पर इनका चुनाव निर्विरोध हुआ था। दोस्तों, जब ये 25 जुलाई 1977 को राष्ट्रपति पद की शपथ ली तो इस पद पर रहने वाले ये सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति थे और इनका कार्यकाल समाप्त हुआ 25 जुलाई 1982 में। दोस्तों, राष्ट्रपति नीलम संजीव रेड्डी ने तीन सरकारों के साथ काम किया था। ये थे प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह और प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। दोस्तों, अगर आप भारत के सभी प्रधानमंत्रियों के बारे में विस्तार से जानकारी चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अब तक इस वीडियो को पाँच लाख से अधिक लोगों ने देखा है। दोस्तों, इनके बाद भारत के पहले सिख राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह थे। आपको मैं बता दूं, राष्ट्रपति बनने से पहले ये पंजाब के मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री भी रहे थे। इनका जन्म पंजाब के फरीदकोट जिले के संधवा नामक गांव में 5 मई 1916 को हुआ और इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 25 जुलाई 1982 से 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक रहा। दोस्तों, इनके राष्ट्रपति कार्यकाल में अमृतसर में स्वर्ण मंदिर परिसर में ऑपरेशन ब्लू स्टार और प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या जैसे बहुत सी घटनाएं घटी और इन्होंने प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद राजीव गांधी को प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाई। दोस्तों, ज्ञानी जैल सिंह का निधन 25 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को एक कार दुर्घटना में हुई, जिसकी वजह से इन्हें चोट आई और इन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन उपचार के समय ही दोस्तों इनकी मृत्यु हो गई। इनके बाद नेक्स्ट प्रेसिडेंट रहे दोस्तों रामास्वामी वेंकट रमन। इनका जन्म 4 दिसंबर 1910 को मद्रास प्रेसिडेंसी के तंजोर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, जो अब तमिलनाडु में है। इनका प्रेसिडेंशियल टर्म 25 जुलाई उन्नीस सौ सतासी से 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे तक रहा। दोस्तों, इन्होंने अपने राष्ट्रपति काल में प्रधानमंत्री वीपी सिंह, प्रधानमंत्री चंद्रशेखर सिंह और प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव को प्रधानमंत्री पद की शपथ दिलाई थी। और दोस्तों, इनका निधन रिपब्लिक डे के एक दिन बाद यानी कि 27 जनवरी 2009 को हुआ। तो केंद्र सरकार ने इनके सम्मान में देश में सात दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित किया और इसके साथ ही गणतंत्र दिवस समारोह के बाद होने वाले बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी और राष्ट्रीय कैडेट कोर की प्रधानमंत्री रैली समेत सभी सरकारी कार्यक्रम रद्द कर दिए गए थे। भारत के अगले राष्ट्रपति रहे दोस्तों शंकर दयाल शर्मा। इनका जन्म 19 अगस्त 1918 को भोपाल के आमोन गांव में हुआ था। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 25 जुलाई उन्नीस सौ बानवे से 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे तक रहा। दोस्तों, इन्होंने अपने राष्ट्रपति कार्यकाल के अंतिम समय में तीन प्रधानमंत्रियों को शपथ दिलाई थी। वे प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी, एच डी देवगौड़ा और इंद्र कुमार गुजराल। दोस्तों, राष्ट्रपति पद से पहले उन्नीस सौ चौरासी में आंध्र प्रदेश के गवर्नर थे और इनके गवर्नर कार्यकाल के दौरान 31 जुलाई 1985 को सिख चरमपंथियों ने कांग्रेस के युवा नेता और साउथ दिल्ली से सांसद ललित माकन और उनकी पत्नी गीतांजलि की गोली मारकर हत्या कर दी। ललित माकन पर दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुए सिख विरोधी दंगा भड़काने का आरोप लगाया गया था। इसके बाद से दोस्तों इन तीनों आरोपियों को सुप्रीम कोर्ट से मौत की सजा सुनाई गई और फिर सात साल बाद दोस्तों तीनों आरोपियों की मर्सी पिटीशन राष्ट्रपति के पास पहुंची। राष्ट्रपति फाइल पर साइन करते हैं और मौत की सजा बरकरार रहती है। दोस्तों आप सोच रहे होंगे ये सब यहाँ मैं क्यों बता रही हूँ, तो आपको मैं बता दूं जिस राष्ट्रपति के टेबल पर ये फाइल पहुंची थी वो राष्ट्रपति थे शंकर दयाल शर्मा और जिस गीतांजलि को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी वो गीतांजलि थी शंकर दयाल शर्मा की बेटी और ललित माकन उनके सन इन लॉ यानी दामाद थे। तो दोस्तों ये ऐसे राष्ट्रपति थे जिनके पास इन्हीं की बेटी के हत्यारों की मर्सी पिटीशन आई थी। दोस्तों अयोध्या में बाबरी मस्जिद जब गिराया जा रहा था तो राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा उसे गिरने से रोकना चाहते थे, पर वो रोक नहीं पाए। दोस्तों राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा का निधन 26 दिसंबर 1999 को नई दिल्ली में हुआ था। दोस्तों भारत के अब तक के दसवें और अगर कार्यवाहक राष्ट्रपति इंक्लूड करें तो तेरहवें और पहले दलित और मलयाली राष्ट्रपति के आर नारायणन थे। इनका पूरा नाम कोचेरिल रामन नारायणन था। इनका जन्म 27 अक्टूबर 1920 को केरल के उजावुर में हुआ था और इनका निधन 9 नवंबर 2005 को नई दिल्ली में हुआ था। दोस्तों इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे से 25 जुलाई 2002 तक रहा। और दोस्तों इन्होंने 14 अगस्त की रात को संसद के विशेष सत्र के दौरान भारतीय स्वतंत्रता की गोल्डन जुबली यानी स्वर्ण जयंती का मुख्य कार्यक्रम कर राष्ट्र को संबोधित किया था। भारत के नेक्स्ट प्रेसिडेंट थे दोस्तों अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन abdul kalam, जिन्हें एपीजे abdul kalam के नाम से जाना जाता है। इनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 को रामेश्वरम में हुआ था। दोस्तों ये भारत के एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जो बैचलर थे और किसी राजनीतिक बैकग्राउंड से नहीं थे। आपको पता होगा ये साइंटिस्ट थे जिन्होंने भारत को परमाणु शक्ति से संपन्न राष्ट्र बनाने और विज्ञान एवं अनुसंधान के क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। दोस्तों इन्होंने मुख्य रूप से इसरो और डीआरडीओ में एक वैज्ञानिक के रूप में लगभग 40 साल से अधिक वर्ष बिताए। ये भारत के सैन्य मिसाइल विकास प्रयासों और सिविलियन स्पेस प्रोग्राम से क्लोजली इन्वॉल्व थे। दोस्तों इन्होंने लॉन्च व्हीकल टेक्नोलॉजी और बैलिस्टिक मिसाइल के योगदान में किए गए योगदान के लिए इन्हें the missile man of India का नाम दिया गया। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक रहा। दोस्तों राष्ट्रपति बनने के बाद भी ये अपने स्तर पर लोगों से मिलते रहते थे। वहीं कई पत्रों का जवाब तो ये खुद अपने हाथों से लिख कर देते थे, इसलिए इन्हें जनता का राष्ट्रपति यानी पीपल्स प्रेसिडेंट भी कहा गया। दोस्तों डॉक्टर abdul kalam जी के मुताबिक राष्ट्रपति के रूप में इनके द्वारा लिए गए सबसे मुश्किल फैसलों में ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के बिल पर हस्ताक्षर करना था। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में दोस्तों इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और इसके साथ ही आपको बता दें इन्हें छात्रों से बहुत लगाव था, इसलिए संयुक्त राष्ट्र ने कलाम जी के जन्मदिन को विश्व छात्र दिवस के रूप में मान्यता दी। इसलिए दोस्तों इनकी जयंती को world students day के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों 25 जुलाई 2015 में ये Indian Institute of Management Shillong में एक फ़ंक्शन के दौरान लेक्चर दे रहे थे, तभी अचानक इनकी तबीयत खराब हो गई, जिसके बाद इन्हें तुरंत शिलोंग के हॉस्पिटल में एडमिट किया गया, लेकिन इनकी तबीयत में कोई सुधार नहीं आया और इसी दौरान दोस्तों इनका निधन हो गया। इनके बाद दोस्तों भारत की पहली महिला राष्ट्रपति रही प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। इनका जन्म 19 दिसंबर 1934 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी के नटगांव विलेज में हुआ, जो अब महाराष्ट्र में है। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2012 तक रहा। आपको बता दूं दोस्तों, ये राष्ट्रपति बनने से पहले राजस्थान की राज्यपाल रही थी और दोस्तों ये सुखोई विमान उड़ाने वाली पहली महिला राष्ट्रपति भी हैं। इन्होंने दोस्तों महिला विकास और बाल विकास के लिए कई कदम उठाए, जैसे कि कामकाजी महिलाओं के लिए छात्रावास की स्थापना करवाई, ग्रामीण युवाओं के लाभ हेतु जलगांव में इंजीनियरिंग कॉलेज के अलावा श्रम साधना न्यास की भी स्थापना की। इसके अलावा इनकी देखरेख में महिला विकास महामंडल जलगांव में दृष्टिहीन व्यक्तियों के लिए औद्योगिक प्रशिक्षण विद्यालय और बंजारा जनजातियों के निर्धन बच्चों के लिए स्कूल की स्थापना करवाई। नेक्स्ट प्रेसिडेंट रहे थे दोस्तों प्रणब कुमार मुखर्जी। इनका जन्म 11 दिसंबर 1935 को बंगाल प्रेसिडेंसी के मिराती में हुआ था, जो कि वर्तमान में वेस्ट बंगाल के बीरभूम डिस्ट्रिक्ट में है। इनका राष्ट्रपति कार्यकाल 25 जुलाई 2012 से 25 जुलाई 2017 तक रहा। दोस्तों केंद्र में रहते हुए प्रणब कुमार मुखर्जी ने वित्त मंत्री से लेकर विदेश विभाग और रक्षा मंत्री तक का पदभार भी संभाला है। दोस्तों अगर भारत के सभी रक्षा मंत्रियों और वित्त मंत्रियों के बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप इस आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान फांसी की सजा पा चुके अपराधियों की दया याचिकाओं को निपटाने में तेजी दिखाई। इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान लगभग 97 फ़ीसदी दया याचिकाएं खारिज कर दी थी। आपको मैं बता दूं, प्रणब मुखर्जी से ज्यादा दया याचिकाएं सिर्फ आर वेंकट रमन ने ही खारिज की थी। आर वेंकट रमन ने कुल 44 दया याचिकाएं रिजेक्ट की थी और इनके बाद राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी का ही नंबर आता है, जिन्होंने सैंतीस प्रार्थियों से जुड़ी 28 दया याचिकाओं को रिजेक्ट कर दिया था। वहीं दोस्तों राष्ट्रपति रही प्रतिभा पाटिल ने सबसे ज्यादा 30 लोगों को फांसी के फंदे से बचाया था, जबकि प्रणब कुमार मुखर्जी ने सिर्फ सात की फांसी की सजा माफ की थी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, प्रणब मुखर्जी की मोहर से ही तीन आतंकियों को फांसी की सजा मिली थी। इनमें संसद पर हमले का आरोपी अफजल गुरु, मुंबई में 26/11 हमले का आरोपी अजमल कसाब और मुंबई धमाकों का आरोपी याकूब मेमन शामिल है। दोस्तों प्रणब कुमार मुखर्जी का निधन लास्ट ईयर यानी 31 अगस्त 2020 को नई दिल्ली में हुआ। दोस्तों भारत के वर्तमान राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद।
इनका जन्म 1 अक्टूबर 1945 को यूपी के कानपुर देहात डिस्ट्रिक्ट में हुआ। ये 25 जुलाई 2017 को राष्ट्रपति पद की शपथ ली और इनका कार्यकाल समाप्त होगा 25 जुलाई 2022 में। दोस्तों, के आर नारायण के बाद ये भारत के दूसरे दलित राष्ट्रपति बने हैं। दोस्तों, राष्ट्रपति बनने से पहले ये बिहार के पूर्व गवर्नर थे और दोस्तों ये भारत के राष्ट्रपति के पद पर रहने वाले पहले राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लीडर हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए अभी तक कौन-कौन से राष्ट्रपति को भारत रत्न से सम्मानित किया जा चुका है और इसके अलावा दोस्तों आप ये भी बताइए आपको इन सभी राष्ट्रपति में से कौन-कौन से राष्ट्रपति का कार्यकाल बेहद पसंद आया। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो से कुछ नई जानकारी प्राप्त हुई होगी। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। दोस्तों, आप इस चैनल को बहुत लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो प्लीज हमारे चैनल Learn For Job को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।